नमस्कार साथियों, समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्नावली श्रृंखला के साथ मैं अमित आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है 21 अप्रैल 2020 और आज के हमारे प्रश्न किन मुद्दों पर आधारित हैं, आइए सबसे पहले एक नजर डालते हैं। पहले प्रश्न में हम बात करेंगे विश्व धरोहर दिवस के बारे में। वहीं दूसरा प्रश्न आधारित होगा किसान रथ मोबाइल ऐप की लॉन्चिंग पर। एक्सेस करो ना मोबाइल ऐप के बारे में बात करेंगे तीसरे प्रश्न में। वहीं चौथे प्रश्न में हम बात करेंगे वर्ल्ड वाइल्ड फंड इंडिया के एम्बेसडर के बारे में। पांचवा प्रश्न आधारित होगा एमटीएनएल के सीएमडी पर। वहीं छठे प्रश्न में बात करेंगे रिवर्स रेपो रेट की। सातवां प्रश्न आधारित होगा अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष पद के इस्तीफे से। आठवें प्रश्न में बात करेंगे सामाजिक नवाचार श्रेणी में एडिसन अवार्ड पर। वहीं जानेंगे पेटीएम जनरल इंश्योरेंस लिमिटेड के एमडी और सीईओ के बारे में नवें प्रश्न में। और दसवां प्रश्न आधारित होगा डग सैंडर्स के निधन पर। तो हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में विश्व धरोहर दिवस कब मनाया गया? हमारे पास ऑप्शन है 16 अप्रैल, 18 अप्रैल, 17 अप्रैल या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है बी, 18 अप्रैल। विश्व धरोहर दिवस को 18 अप्रैल को मनाया गया है। यह दिवस मानव विरासत को संरक्षित करने के लिए और इससे संबंधित संगठनों के प्रयासों को चिन्हित करने के लिए प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इस वर्ष विश्व विरासत दिवस के विषय की अगर बात करें तो यह है shared culture, shared heritage and shared responsibility, यानी कि साझा संस्कृति, साझा विरासत और साझा जिम्मेदारी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाल ही में कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी मोबाइल ऐप लॉन्च की गई है? हमारे पास ऑप्शन है किसान सहायता, किसान सेवा, किसान रथ या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है सी, किसान रथ। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा किसान रथ मोबाइल ऐप लॉन्च की गई है। यह ऐप लॉकडाउन के दौरान किसानों को राहत देने के उद्देश्य से खाद्य पदार्थों और जल्दी खराब होने वाली वस्तुओं के परिवहन की सुविधा के लिए लॉन्च की गई है। इस ऐप की सहायता से व्यापारी कोल्ड स्टोरेज वाहनों द्वारा जल्द खराब होने वाली वस्तुओं को भी ले जाने में सक्षम होंगे। इस ऐप को राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र द्वारा विकसित किया गया है। प्राथमिक परिवहन अर्थात उत्पाद खेतों से मंडियों, एफपीओ कलेक्शन सेंटर और गोदामों आदि में भेजे जाते हैं। हमारे पास अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार द्वारा access corona mobile app launch किया गया है? हमारे पास ऑप्शन है दिल्ली, केरल, उत्तर प्रदेश और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ए, दिल्ली। दिल्ली सरकार द्वारा access corona mobile app launch किया गया है। दिल्ली सरकार ने सभी अधिकारियों को कोविड नाइन्टीन हॉटस्पॉट इलाकों में घर घर जाकर सर्वे करने के लिए इस ऐप को उपयोग करने के लिए निर्देशित किया है। इसमें बिना किसी व्यक्ति के संपर्क में आए डेटा एकत्र करने में विशेष ध्यान रखा गया है।
हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे वर्ल्ड वाइल्ड फंड इंडिया का एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? हमारे पास ऑप्शन है सचिन तेंदुलकर, सौरभ गांगुली, विश्वनाथन आनंद या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है C, Viswanathan Anand. World wild fund India का एम्बेसडर शतरंज के महान खिलाड़ी विश्वनाथन आनंद को नियुक्त किया गया है। वे पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम के लिए संगठन में शामिल हुए हैं। डब्ल्यूडब्ल्यूएफ एक अंतर्राष्ट्रीय एनजीओ है। इसकी स्थापना 1961 में हुई थी। यह दुनिया का सबसे बड़ा संरक्षण संगठन है जो प्रकृति के संरक्षण के लिए कार्य करता है। हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में एमटीएनएल के सीएमडी निम्नलिखित में से कौन नियुक्त किए गए हैं? हमारे पास ऑप्शन है सुनील कुमार, पी के पुरवार, सलिल जोशी या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है बी, पी के पुरवार। एमटीएनएल के सीएमडी भारत संचार निगम लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक पी के पुरवार नियुक्त किए गए हैं। उन्हें यह अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। एमटीएनएल यानी कि महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड की स्थापना 1 अप्रैल 1986 में की गई थी। इसका मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में है। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिवर्स रेपो रेट को घटाकर कितना कर दिया है? हमारे पास ऑप्शन है 3.5%, 4.2%, 3.2% या 2.1%। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है ए, 3.5%। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिवर्स रेपो रेट 4% से घटाकर 3.75% कर दिया है। रिवर्स रेपो रेट में कटौती से बैंकों को फायदा होगा, बैंकों को कर्ज मिलने में दिक्कत नहीं होगी, जबकि रेपो रेट को 5.15% से 4.4% कर दिया गया है। इसके साथ ही केंद्रीय बैंकों ने लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशन के लिए 50,000 करोड़ रुपए की घोषणा की है। हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया है? हमारे पास ऑप्शन है हसन अकूक, तमस अजान, परवेज अंसारी या आरिफ वकार। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है बी, तमस अजान। तमस अजान ने अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है। यह इस्तीफा उन्होंने उन पर लगे भ्रष्टाचार और डोपिंग के कारण दिया है। वर्तमान में अमेरिकी उर्सुला पाम्पंड्रिया कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में संस्था का नेतृत्व करेंगी। हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में किस कंपनी को सामाजिक नवाचार श्रेणी में एडिसन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? हमारे पास ऑप्शन है power grid, NTPC limited, Tata power या इनमें से कोई नहीं।
तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है C Tata power. Tata power को सामाजिक नवाचार श्रेणी में एडिसन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। कंपनी ने यह पुरस्कार अपने club energy hashtag switch off to switch on अभियान के लिए जीता है। टाटा पावर भारत की सबसे बड़ी एकीकृत बिजली कंपनी है और इसकी सहयोगी कंपनियों और संयुक्त रूप से नियंत्रित संस्थाओं के साथ इसकी क्षमता दस हजार सात सौ तिरसठ मेगावाट है। एडिसन पुरस्कार दुनिया के सर्वश्रेष्ठ नवाचारों और इनोवेटर्स को सम्मानित करता है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ सत्तासी में थॉमस अल्वा एडिसन की स्मृति में की गई थी। हमारे पास अगला प्रश्न है, पेटीएम जनरल इंश्योरेंस लिमिटेड का प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी किसे नियुक्त किया गया है? हमारे पास ऑप्शन है सतीश कुमार गुप्ता, विनीत अरोड़ा, रवनीत सिंह गिल या रंजीत सिंघल। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है B Vineet Arora. Paytm general insurance limited का प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी विनीत अरोड़ा को नियुक्त किया गया है। इससे पहले वे एगॉन लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में कार्य कर चुके हैं। हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में डग सैंडर्स का निधन हो गया, वे किस खेल से संबंधित थे? हमारे पास ऑप्शन है गोल्फ, क्रिकेट, फुटबॉल या भारोत्तोलन। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है ए गोल्फ। डग सैंडर्स जिनका हाल ही में निधन हो गया है वो प्रसिद्ध गोल्फ खिलाड़ी थे। उन्होंने पीजीए टूर के कुल 20 खिताब जीते हैं। वे स्टाइलिश और चमकीले कपड़ों के कारण पीकॉक ऑफ the fairway के नाम से भी जाने जाते थे। तो ये थे समसामयिक मुद्दों से जुड़े हुए आज के हमारे 10 प्रश्न। मिलते हैं कल नए 10 प्रश्नों की श्रृंखला के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद।